Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे अशोक लेलैंड एलटीडी के बारे में। So guys, Ashok Leyland LTD यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपने भी स्टॉक के बारे में सुना होगा और काफ़ी सारे लोगों ने इस स्टॉक को ख़रीदने की सलाह आपको दी होगी। और गाइस, और हम पहले से ही स्टॉक में कह रहे हैं लेवल्स के हिसाब से कि स्टॉक में क्या होगा, तो रिजल्ट्स तो स्टॉक के अच्छे नहीं आए थे। हालांकि नेट सेल्स इसकी बड़ी थी, नेट सेल्स में यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिली थी, बट स्टॉक में अगर देखा जाए तो अभी स्टॉक गिर रहा है। तो गिरने का कारण क्या है? तो पहला कारण तो मैं बता चुका हूँ, इसके रिजल्ट्स ख़राब थे। दूसरा कारण क्या होगा वो मैं आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और तीसरा कारण भी है इसमें गिरावट का, तीसरा कारण भी मैं आज शेयर करने वाला हूँ। तो गाइस, यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर तीन तरफ से स्टॉक गिर रहा है। रिजल्ट्स खराब थे वो तो गिरा ही गिरा, वो तो अलग बात है। अशोक लेलैंड में इस चार्ट को देखोगे तो काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी। अभी तो गिरावट की शुरुआत है गाइस, स्टॉक में अभी भी काफ़ी कुछ गिरना, यहाँ पर स्टॉक में अभी भी बड़ी गिरावट बाकी है। तो अशोक लेलैंड के बारे में आज हम काफ़ी कुछ बातें करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, यहाँ पर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो गाइस, अशोक लेलैंड एलटीडी एक सस्ता स्टॉक था और काफ़ी लोगों ने हमें बाय अपॉर्चुनिटी भी इसमें दी थी और कहीं ना कहीं अभी भी बड़े से बड़े टारगेट भी यहाँ पर मिल रहे थे। अभी फ़िलहाल में हमें एक बड़ा टारगेट मिला था। यहाँ पर जो टारगेट हमें दिया गया था 168 के आसपास का टारगेट दिया था, जो दिया गया था एमके की ओर से, एमके लिमिटेड की ओर से एक बड़ा बड़ा फर्म है गाइस, वो भी उनकी ओर से एक बड़ा टारगेट दिया था और उसके बेसिस पे भी कई लोगों ने इसे खरीदा। बट गिरावट क्यों आई इसमें अगर एक रीज़न बताऊँ तो रीज़न की अगर बात करें तो कल की ही बात है, कल भी मैंने बोला था कि स्टॉक में गिर सकता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो आउट ऑफ स्टॉक पर आउट ऑफ स्टॉक क्या, तो यहाँ पर जो आपको एक चीप दिखाई दे रही होगी, एक चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी, इसे कहते हैं हम चीप, इसे कहते हैं हम चीप। और ये चीप कहाँ यूज़ होती है गाइस? ये चीप यूज़ की जाती है यहाँ पर गाड़ियों में, जो व्हीकल्स है, टू व्हीलर्स है, फोर व्हीलर्स है। और गाइस बड़े-बड़े जो अशोक लेलैंड जो बड़े-बड़े ट्रक्स बनाता है, बड़े-बड़े व्हीकल्स को मैन्युफैक्चर करता है, और वही अगर देखा जाए तो ये चिप क्यों इम्पोर्टेंट है उन चीज़ों के लिए, तो गाइस इसे हम कहते हैं सेमीकंडक्टर चिप। सेमीकंडक्टर चिप हम इन्हें कहते हैं और इसका अगर देखा जाए तो शॉर्टेज चल रहा है।
तो शॉर्टेज क्यों चल रहा है? तो गाइस यहाँ पर रशिया और यूक्रेन के बीच जो यहाँ पर वॉर चल रही है उसके कारण यहाँ पर इन चीज़ों में भी शॉर्टेज चल रहा है। तो अगर देखा जाए तो रशिया की अगर बात करूँ तो यहाँ पर रशिया एक चीज़ वो काफ़ी कुछ वहाँ पर यहाँ पर डेवलप करता है, उसे कहते हैं हम पैलेडियम। तो पैलेडियम को का हम यहाँ पर पी बना देते हैं। पैलेडियम का जो उत्पाद है वहाँ पर होता है forty percent. Forty percent palladium यहाँ पर रशिया में यहाँ पर वो जनरेट करते हैं। और वही अगर देखा जाए पैलेडियम के बाद और एक सेमीकंडक्टर चिप बनाने के लिए और एक यहाँ पर चीज़ लगती है, उसे कहते हैं नियॉन। उसे हम कहते हैं नियॉन। और नियॉन कौन बनाता है गाइस? नियॉन को बनाता है यूक्रेन। यूक्रेन नियॉन का उत्पाद करता है, कितना करता है? Seventy percent. तो वही मैं बोल रहा हूँ कि सेवेंटी परसेंट नियॉन यूक्रेन यहाँ पर यहाँ पर देता है पूरे वर्ल्ड को, और रशिया पैलेडियम देता है फोर्टी परसेंट। और इन दोनों चीज़ों से मिलकर यहाँ पर सेमीकंडक्टर चिप को बनाया जाता है। और सेमीकंडक्टर चिप का शॉर्टेज चल रहा है और शॉर्टेज के कारण इन चीज़ों में बढ़ रहे हैं इनके प्राइस, और प्राइस बढ़ने के कारण और देखा जाएगा तो कहीं ना कहीं ये रॉ मटेरियल में ही आता है। ट्रक्स बनाना है, कार बनाना है, उनके लिए जो चिप डिसाइड की जाती है वो है सेमीकंडक्टर। और सेमीकंडक्टर एक रॉ मटेरियल में आता है, और रॉ मटेरियल ही अगर महंगा रहेगा तो हम इनमें बनाएंगे क्या? तो एक बड़ा रीज़न है। तो गाइस यहाँ पर रीज़न तो काफ़ी बड़ा है, पर और एक चीज़ गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो अशोक लेलैंड ही नहीं, यहाँ पर महिंद्रा एंड महिंद्रा, टाटा मोटर्स, कई सारे जो यहाँ पर जो स्टॉक्स है वो यहाँ पर डाउन जा रहे हैं। और मैंने बिल्कुल एक डिटेल्ड में वीडियो भी बनाया है, इसकी उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को भी देखना, क्योंकि वो सारे के सारे एक दमदार स्टॉक गिर रहे हैं। क्यों गिर रहे हैं और हमें किस तरीके से उनमें बाइंग करना है उसके बारे में मैंने वीडियो बनाया, वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में उसकी दे दूंगा। और बारह परसेंट तक स्टॉक डाउन गए हैं गाइस, इस किस चीज़ के कारण? चिप के शॉर्टेज के कारण काफ़ी बड़ा फॉल है। और वही नहीं, अशोक लेलैंड में यही चीज़ नहीं है, काफ़ी बड़ा फॉल आना अभी भी बाकी है। तो चलते हैं अशोक लेलैंड के ऊपर। तो गाइस बात कर रहे हैं अशोक लेलैंड एलटीडी के बारे में। अशोक लेलैंड एलटीडी एक सौ छः रुपये तीस पैसे के प्राइस पे कर रहा है ट्रेड। तीन रुपये नब्बे पैसे तक की गिरावट आई थी, three point fifty four percent के हिसाब से स्टॉक गिरा है। और गाइस वही अगर देखो इसके चार्ट को, तो चार्ट में आपको काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर क्लियर होने वाली है। बिल्कुल गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक साइडवेज मोमेंटम स्टॉक में चल रहा था, उसके बेसिस पे हमने यहाँ पर क्लियर किया था कि यहाँ पर अगर स्टॉक सपोर्ट लेता है तो हमें जाना है बाय की ओर, यहाँ पर अगर सपोर्ट लेता है तो हमें जाना है बाय की ओर, पर ब्रेकडाउन देता है तो बिल्कुल बिना सोचे स्टॉक से निकल जाना है। और जब इसने ब्रेकडाउन दिया था, मैंने उसी दिन उसी समय दोपहर में ही मैंने वीडियो बना दिया था जब स्टॉक ने ब्रेकडाउन दे दिया था नीचे की ओर, और मैंने क्लियरली बोल रहा था कि गाइस यहाँ पर आपको सेल करके निकल जाना है। मेरे वीडियो देख सकते हो गाइस, मैंने अभी भी अपलोड करके रखा हुआ है और बिल्कुल अब जाके देख सकते हो। मैंने सेल करने के लिए बोल दिया था, बट गाइस यहाँ पर मैंने सेल करने के लिए बोल दिया था। और अगर अच्छा होगा जो लोग निकल गए होंगे काफ़ी अच्छा हुआ होगा, क्योंकि स्टॉक में इतनी बड़ी गिरावट आई थी, काफ़ी भयंकर गिरावट थी। और उसके बाद स्टॉक कहाँ तक आ सकता है, तो यहाँ पर 86 रुपीज़ तक स्टॉक आ सकता है गाइस। छियासी रुपये तक स्टॉक में आने की यहाँ पर चीज़ हमें नज़र आ रही है। छियासी रुपये तक अगर स्टॉक क्यों आएगा वो भी मैं बता देता हूँ, कहाँ तक गिरावट रहेंगी वो भी मैं बताता हूँ। और एक चीज़ अगर देखी जाए तो कहीं ना कहीं जो यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े आप देखोगे तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी मैं अगर बताऊँ तो यहाँ पर 100% यहाँ पर पॉजिटिव आंकड़े हैं गाइस। पॉजिटिव आंकड़े 100% यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो ये पॉजिटिव आंकड़े क्यों है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए 100% पॉजिटिव आंकड़े वो तो मैंने बता दिया, पर क्यों है वो मैं अब बताता हूँ। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ अगर समझने की आप कोशिश करोगे, अगर मान लो स्टॉक में बिल्कुल एक साइडवेज मोमेंटम आया, एक राइजिंग वेज पैटर्न बना, राइजिंग वेज पैटर्न के बाद एक ब्रेकआउट मिला, ब्रेकडाउन मिला, सॉरी ब्रेकडाउन मिला, ब्रेकडाउन के बाद क्या होता है, क्या स्टॉक सीधा नीचे की ओर आ जाता है, बैक टू बैक क्या गिरावट ही रहती है? ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पर वो जो लेवल्स है, वो जो चीज़ें बताई जाती हैं वो रहती है शॉर्ट टर्म बेसिस पे। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में अगर फॉल आया है तो कहीं ना कहीं ये रिटेस्ट करने ज़रूर जाएगा, रिटेस्ट करने ज़रूर जाएगा, तब गाइस आप इसमें से एग्जिट हो सकते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं रिटेस्ट करने की कोशिश करेगा और फिर एक बड़ा फॉल आएगा। तो गाइस खरीदारी का बड़ा मौका मिलने वाला है, खरीदारी का बड़ा मौका मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं वन वीक टाइम फ्रेम पर बात कर रहे हैं, एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर ब्रेकडाउन आया तो कहीं ना कहीं रिटेस्ट करके नीचे आएगा, छियासी रुपये के आसपास स्टॉक आ सकता है। छियासी रुपये तक स्टॉक क्यों आएगा वो मैं बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, कहीं ना कहीं हम इस चीज़ को मान रहे हैं सपोर्ट, क्योंकि इसके अलावा कोई सपोर्ट यहाँ पर हमें नज़र नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर हम सपोर्ट लेवल रख सकते हैं, एक सौ दस रुपये का भी रख सकते हैं, बट हम छियासी रुपये का सपोर्ट लेवल मान रहे हैं। तो यहाँ पर सॉरी 110 नहीं, मैं मान रहा हूँ सौ रुपये का लेवल तक ये आ सकता है। सौ रुपये के लेवल को भी अगर ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर छियासी रुपये के लेवल तक आ सकता है, फिर सपोर्ट लेके जा सकता है। तो ऐसी कुछ चीज़ें है, बट यहाँ पर मुझे नहीं लगता है कि सपोर्ट लेगा। तो यहाँ से एक चीज़ बेहतर यही होगी कि यहाँ पर बेच कर निकलना, क्योंकि यहाँ पर चारों तरफ से अशोक लेलैंड की पिटाई हो सकती है गाइस। हालांकि ये नहीं कह रहे कि स्टॉक अच्छा नहीं, बट गिरावट आप देखो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर देखो तो तेरह रुपये तक स्टॉक गिरा है दस पॉइंट नब्बे प्रतिशत के हिसाब से। एक महीने के टाइम फ्रेम पर देखोगे उनतीस रुपये तीस पैसे तक स्टॉक गिरा है इक्कीस पॉइंट इकसठ परसेंट के हिसाब से। एक महीने में पंद्रह रुपये पचास पैसे तक गिरा है, बिल्कुल आप देखो लो, बढ़त आई फिर गिर गया, बढ़त आई फिर गिर गया, तो कुछ इस तरीके की चीज़ें चल रही है। बारह पॉइंट तिहत्तर प्रतिशत के हिसाब से गिरा है। मार्केट कैप बिल्कुल एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आता है, इकतीस पॉइंट जीरो छः हज़ार करोड़ का।
मार्केट कैप है। डिविडेंड स्टॉक कितना देता है? 0.56% का स्टॉक डिविडेंड देता है। एक सौ नौ रुपये सत्तर पैसे पे ओपन होके सीधा लो लगाया था इसने कल के दिन एक सौ दो रुपये के आसपास का, और काफ़ी बड़ी गिरावट है। हाई वीक लगा तो फिफ्टी वीक्स का हाई इसका एक सौ तिरपन है, लो है एक सौ दो रुपये। बिल्कुल यहाँ पर डे बाय डे लो रख रहे हैं, ये न्यूज़ के बारे में मैं तो बताया है। सपोर्ट लेवल आप देखोगे तो बिल्कुल आप देख सकते हो एक सौ दो रुपये तक तो चले गया, यहाँ पर अट्ठानवे रुपये का है, यहाँ पर चौरानवे रुपये का आसपास का भी देखने को मिल जाएगा। प्राइस परफॉर्मेंस देखा जाए तो कहीं ना कहीं हल्का ऊपर गया, फिर सीधा आ गया डाउन। तो डाउन कितना आया है? टेन पॉइंट थर्टी परसेंट तक ये डाउन है वन वीक के इसमें, और twenty two point twenty eight percent down है वन मंथ के इसमें, थ्री मंथ्स का twelve point twenty seven percent down है, ईयर एंड हाफ का तेरह पॉइंट छप्पन परसेंट डाउन है, उन्नीस पॉइंट सत्रह परसेंट वन ईयर का है, twenty two point twenty three percent यहाँ पर थ्री ईयर्स का डाउन है। यहाँ पर अगर बात कर ले इसके ट्रेड वैल्यू की तो फाइव करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था कल के दिन का, तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था यस्टरडे का। वन वीक के एवरेज में तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और निन्यानवे लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था, और वन मंथ के एवरेज में दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और तिरसठ लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े तो मैंने बता दिए कि क्यों पॉजिटिव हो सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं स्टॉक अगर साइडवेज जाता है और ब्रेकडाउन के बाद रिटेस्ट करता है, फिर नीचे आता है, ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिलता है तो रिटेस्ट करके ऊपर जाता है, तो कुछ ऐसी चीज़ें इसमें चलती रहती है। तो गाइस स्टॉक में दम है, बट यहाँ पर देखा जाए तो किस्मत इसकी ख़राब है, क्योंकि रशिया यूक्रेन की वॉर के कारण यहाँ पर जो सेमीकंडक्टर चीज़ है, चीप है, उनके कारण यहाँ पर बिल्कुल ही स्टॉक गिर रहा है। सो गाइस वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.